हेलो फ्रेंड्स वेल्कम एंड वेल्कम बैक टो माई चैनल कैसे हैं आप लुक आप आप सब अच्छे हो आज मैं आप सब के साथ शेयर कर रहे हूं दिवाली स्पेशल मेकप लुक सबसे बहले तो आप सभी को हैपी दिवाली सो मैंने ये मेकप लुक बहुत ही सिंपल रखा है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कॉमेंट शेयर कीज़ेगा चैनल को सबस्क्राइब ने क्या हो तो कर लीज़ेगा बैल आइकन को प्रिस करना ना भूलेगा ताकि मैं ये वीडियो ये मेरे फेस को सूट करता है अगर आप चाते हैं इस पर डीटियल वीडियो बनाओ तो प्लीज मुझे कॉमें जरूर बताएगा तो मैंने इसको अपने हैंड्स पर लिया है 2-3 डॉप्स और डैप करके अपने फेस पर अपलाई कर रहे हूं इस तरह से दन मैं या पर यू क्योंकि विंटर से आ रहे हैंड इसको अच्त हैड्रेट करना आ एंगे फेस को अच्छे से हाइड्रेट करना है है और वहीं आपने इस अच्छे से मसाच करके वह send एप कर और से नाच्य पर ट्रियक्शन पर अपने म२हीं ने पर निय। प्रीड लिख साँपन पूढमा definitely try कर सकती है and winters में हमारी skin काफी जादा dry हो जाती है so always use a good wash razor then मैं या पर यूज करूँ कि प्राइमर प्राइमर कली मैं या पर लिया है NYB का प्राइमर and ये मेरी skin पर काफी अच्छे सपोर्स को minimize कर देता है so मैंने इसको just tiny amount में ही यूज किया था then I am applying this pearl illuminator so मैं इसको बहुती थोड़ा थोड़ा सा अपनी cheeks पे and chin पे apply कर रही हूँ brush की help से इस तरह से blend करते हुए and इसे मैंने shaker की use किया है क्योंकि काफी जादा liquidy है then I am applying this NYB की color stick so मैंने यहाँ पर orange color stick को use किया है अपने dark circles को hide करने के लिए and जहाँ जहाँ मुझे pigmentation है वहाँ पर भी मैं इसे अच्छे सप्लाई कर लूँगे like mouth के around मुझे काफी जादा pigmentation है so मैंने इसको apply कर लिया है then brush के help से इस तरह से blend कर लूँगी आइस पर भी हमें अच्छे से blend करना है बहुत ही ध्यान से blending हमारी बहुत अच्छी होनी चाहिए मैं हमेशा बताती हूँ so friends अगर आप मुझे instagram में follow करना चाहते तो instagram का link आपको description में मिल जाएगा so वहाँ पर check out करना बिल्कुल भी मत भूलेगा and सभी products की details आपको description में मिल जाएगी then मैं यापर यूज करूँ हूँ NYB की ही color stick and मैंने black shade को pick किया है and इसको अपनी eyelid पे dark side curls पे जहाँ चाह मुझे pigmentation वहाँ पर मैं apply कर लूँगी then brush की help से इसे भी अच्छी से blend कर लूँगी बहुत ही ध्यान से मैं blend करना है then मैं यहाँ पर यूज करूँगी foundation foundation के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ lack makeup foundation and इसका shade मैं description में दे दूँगी so मैंने यहाँ पर dot out करके ही अपने पूरे face पे apply किया है इस तरह से and हमें अपने neck पे भी apply करना है भूलना नहीं है then मैं इसे blend करूँगी foundation brush की help से आप जाए तो beauty blender के use भी कर सकती है आप जिसमें comfortable है वो यूज करिए but please foundation को थोड़ा सा time दीजे makeup में हम जितना ज़्यादा time देंगे ना makeup हमारा उतना ही अच्छा आएगा and एक मिट तक मैंने अपने face को इस तरह से blend कर लिया है then मैं यहाँ पर use करूँगी loose powder so loose powder के मैं यहाँ पर ले रही हूँ SQ का loose powder and brush की help से मैं इसकी thick layer apply करूँगी अपने dark circles पर and chin area पर and इसको 1 minute तक लिए अपने face पे इसी तरह से रहने तूँगी अगर आपके dry skin ने तो आप 1 minute से कम भी रख सकते हैं आपके oily skin ने तो आप 1 minute से जादा रखिए अगर हम अपने face पे 1 minute से जादा loose powder को रखेंगे तो face काफी साथ dry हो जाता है so मैंने just one minute के लिए ही अपने face पे रखाता है and उसके बाद brush की help से इस तरह से dust out कर ले था so अब मैं करूंगी अपना eye makeup, eye makeup के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे SQ का काजल यूज कर रही हूँ and इसको as a liner यूज कर रही हूँ अपनी eyes पे इस तरह से बहुत ही dark dark मैंने apply किया है and इसको दोनों ही eyes पे apply करने के पाद मैं यहाँ पर ले जी हूँ hoda beauty के eyeshadow palette and इससे light brown shade को pick गया है जिसमें अपनी eye lid पे brush की help से इस तरह से blend करते हुए apply कर रही हूँ so आप दोग देख सकते है eye makeup हो गया है done so अब मैंने lower lash line पे भी काजल ही apply किया है then मैं अपनी eye lashes को कर लूँगी curl then मैं यहाँ पर use करूँगे मशकारा so मशकारकली मैं यहाँ पर ले रही हूँ faces का रेटर का मशकार है and इसके 2-3 coats अपनी eye lashes पे इस तरह से apply कर लूँगे मैंने fake eye lashes नहीं apply कर रहे है and आजकर मैंने kajal apply करें तो मेरे face पे मुझे kajal अच्छा लगने लगा है आपको कैसा लगता है प्लीज मुझे comment में जरूर बताएगा and lower lash line पे मैं अच्छे से apply कर ले है then मैं यहाँ पर use करूँगी NYB की lipstick so मैंने यहाँ पर dark shade को pick किया है dark pink shade है सामने से बहुत ही जादा प्यार लगता है camera में थोड़ा सी जादा dark लग रहा है so मैंने इसको अच्छे से apply कर दे बहुत ही light light apply किया है and इसके बाद मैं यहाँ पर use करूँगी Nude lipstick NYB की and इसको apply करने के बद लिपस्टिक का shade बहुत ही प्यारा रखता है so इन दोनों ही lipstick के लिंक आपको description में मिल जाएंगे so please वहाँ पर जाके चेक आउट करना बिल्कुल भी मत भूले का and इसको apply करने के बाद मैं इसको brush की help से इससरह से smudge कर दूँगी then मैं यहाँ पर apply कर रहूँ हूँ blush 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 के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ sugar का blush and it is my favorite brush this heavy earrings बहुत ही प्याले लग थे जुमकी style में थे and look बहुत ही अच्छा लग रहा है आपको कैसा लग रहा है मुझे comment में जरू पताएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीस वीडियो को like comment share कीजेगा चैनल को subscribe ने क्या हो तो कर लेजेगा bell icon को press करना ना भूलेगा ताकि मेरी वीडियो की side notifications आपको मिलती रहे and guys once again happy diwali आप सभी को so chally friends मिलते हैं next video में